Namaskar Dosto, मैं हूं Dr. Amrish Khari, आपका अपने YouTube channel Doctor Khari पर स्वागत करता हूं। आज की इस video में हम बात करेंगे होम्योपैथी दवाई blatta orientalis के बारे में। इस video में हम जानेंगे कि ये दवाई किन लक्षणों और किन बीमारियों में हम पेशेंट को देते हैं, लेने का सही तरीका क्या होता है। जानने के लिए video पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। दोस्तों, ब्लैटा दवाई को एंटी अस्थमेटिक दवाई बोला जाता है। ये अस्थमा को ठीक करती है, Bronchitis को ठीक करती है। Bronchial asthma अगर एक्यूट कंडीशन का हो, यानी पेशेंट को कुछ टाइम पहले शुरू हुआ हो जिसके कारण पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ़ आ रही हो, तो ऐसी कंडीशन में ब्लैटा दवाई देने से पेशेंट को काफ़ी राहत मिलती है। इसके और सिम्टम्स की बात करें, अस्थमा के दौरान पेशेंट को Bronchitis हो गया हो, साथ में म्यूकस बहुत ज़्यादा जमा हुआ हो और सांस लेने में जिसके कारण तकलीफ़ होती हो, बेचैनी भी देखने को मिलती हो और सफोकेशन यानी पेशेंट का अगर दम घुटता हो, तो ऐसी कंडीशन में ये दवाई देने से सांस की जो तकलीफ़ हो रही है वो भी ठीक होती है, म्यूकस भी कम होता है और Bronchitis भी ठीक होता है। अस्थमा के ऐसे केस में पेशेंट को हम ये दवाई तब देते हैं जब पेशेंट को रेनी वेदर यानी बरसात के मौसम में अगर सांस लेने में तकलीफ़ आती हो, या फिर शाम के समय अगर पेशेंट को ये तकलीफ़ आती हो, सांस की दिक्कत होती हो, तो ये दवाई उसमें बहुत असरदार रहती है। अस्थमा के साथ साथ ये दवाई cough को भी ठीक करती है, यानी पेशेंट को अगर खांसी हो गई हो बरसात के मौसम में या शाम के समय परेशानी होती हो, रेटलिंग ऑफ cough हो, साथ में पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ़ हो, ब्रीथलेसनेस हो और बेचैनी होती हो, तो cough में भी ये दवाई काम करती है। ये दवाई tuberculosis के पेशेंट में भी देते हैं, एक्यूट कंडीशन में इसे हम दे सकते हैं। लेकिन अगर आपको tuberculosis यानी टीबी है तो होम्योपैथी डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। दोस्तों, ये दवाई देने से पेशेंट की जो थिक म्यूकस होती है, थिक म्यूकस का डिस्चार्ज हो रहा हो तो उसको ये दवाई कंट्रोल करती है। लंग इन्फेक्शन में भी इसे हम दे सकते हैं, यानी फेफड़ों में अगर पेशेंट को इन्फेक्शन हो गए हों तो उसको ये दवाई ठीक करती है। दोस्तों, इसके माइंड के सिम्टम्स की बात कर लेते हैं, यानी किन पेशेंट के लिए ये दवाई सूटेबल रहती है। अस्थमा के साथ साथ माइंड के सिम्टम्स की अगर बात की जाए तो पेशेंट बहुत बेचैन रहता है, पेशेंट के अंदर इमोशनल डलनेस देखने को मिलती है। पेशेंट के और सिम्टम्स की बात करें तो सेंसिटिव टू इमोशंस होता है। इसके अलावा पेशेंट रिस्पेक्ट चाहता है और इसके साथ ही पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ शाम के समय आती है। तो अगर माइंड सिम्टम्स ये हो और पेशेंट को अस्थमा की दिक्कत हो या फिर Bronchitis हुआ हो, लंग इन्फेक्शन हो, तो ऐसी कंडीशन में इसे आप डॉक्टर की सलाह पर पेशेंट को दे सकते हैं। ये दवाई 30 C H, two hundred C H, six C H potency में ज़्यादातर यूज़ की जाती है। पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड करता है कि ये दवाई किस पोटेंसी में ज़्यादा सूटेबल रहेगी, इसलिए अपने होम्योपैथी डॉक्टर से मिले, नहीं तो दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। video देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में हमें बताएं कि हमारी वीडियोज़ आपको कैसी लगती हैं। Thank you.